Hello friends, welcome to my channel 500 yatras। अभी हम औरंगजेब मुगल काल से संबंधित पार्ट सिक्स में औरंगजेब का पार्ट वन अपलोड कर दिया गया है। इसका सेकंड पार्ट है। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ ताकि आपको आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलते रहें। अब हमने मुगल काल में यहाँ तक पढ़ लिया था कि सोलह सौ सिक्सटी नाइन में जो विश्वनाथ मंदिर है बनारस का, वो औरंगजेब ने तुड़वाया। इसके अलावा औरंगजेब भारत को दारुल हर्ब के नाम से पुकारा करता था। दारुल हर्ब का मतलब होता है काफिरों का देश या काफिरों का देश भारत, और वो इस भारत को दारुल इस्लाम में बदलना चाहता था। दारुल इस्लाम से अभिप्राय था इस्लाम का देश, यानी काफिरों के देश से इस्लाम का देश बदलने की इच्छा रखता था। अब बात करें कि किस वही औरंगजेब जिसने गीत संगीत पर प्रतिबंध लगाया, वो वीणा बजाने में पारंगत था। ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि वीणा बजाने में पारंगत कौन था, तो औरंगजेब था। कौन सा मुगल शासक, तो औरंगजेब। इसके अलावा समुद्रगुप्त भी गुप्त साम्राज्य में वीणा बजाने में पारंगत था, वो भी याद रखना है। और 1678 में इन्होंने अपनी बीबी की याद में बीबी का मकबरा बनाया, जो औरंगाबाद में स्थित है। उनकी मृत्यु वहीं पर हो गई थी। इनकी बीबी का नाम रबिया था, जो दिल दिलराश बानो बेगम के नाम से जानी जाती थी और इनकी मृत्यु के बाद इन्होंने उसे दुर्रानी की उपाधि दी थी, तो उसका नाम हो गया था राबिया दुर्रानी। तो बीबी का मकबरा जिसकी याद में बनाया गया, राबिया दुर्रानी की याद में, जो इनकी पहली पत्नी थी, और बीबी के मकबरे को ही तृतीय ताजमहल भी कहा जाता है। 1678 में ये बनवाया गया था। इनका राजकीय इतिहासकार मोहम्मद काजिम था, जो इनके दरबार में रहा करता था। लाल किले में मोती मस्जिद किसने बनवाई, ये प्रश्न पूछा जाता है। और तो लाल किले की मोती मस्जिद इन्होंने औरंगजेब ने बनवाई। लाहौर में बादशाही मस्जिद भी इन्होंने बनवाई। और ये एकमात्र ऐसे मुगल बादशाह थे जिनका दो बार राज्याभिषेक हुआ। पहला 31 जुलाई सोलह को आगरा में, जब ये आगरा में थे, और दूसरा दिल्ली में शाहजहाँ के महल में 5 जून 1659 को, एक साल बाद लगभग। लेकिन याद रखना है ये वही पाँच जून है जिसमें विश्व पर्यावरण दिवस भी मनाया जाता है। और इन्होंने इस राज तिलक के बाद ही सोलह सौ अट्ठावन में जब प्रथम राज तिलक हुआ, उसके बाद ही आलमगीर की उपाधि भी धारण की थी। उसके बाद औरंगजेब काल में भारत कौन आया, तो निकोल मनुची औरंगजेब के काल में भारत आया था, जो विदेशी यात्री था। और कई बार बहुत तरीके से घुमा फिरा के पूछ लिया जाता है कि औरंगजेब के काल में या फलाने काल में ये घटना की के समय कौन विदेशी नागरिक था, तो हर किसी का आंसर लगभग सेवेंटी परसेंट का मनुची ही रहेगा।
गुरु गोविंद सिंह किसके पुत्र थे? गुरु गोविंद सिंह गुरु तेग बहादुर जी के पुत्र थे, जो सिखों के दसवें गुरु थे। प्रश्न आ जाता है, सिखों के अंतिम में दसवें गुरु कौन थे? तो गुरु गोविंद सिंह जी सिखों के दसवें व अंतिम गुरु थे। अब एक प्रश्न और है कि हिंदू मंदिर तोड़ने का आदेश औरंगज़ेब ने कब दिया? तो समस्त हिंदू मंदिरों को तोड़ने का आदेश औरंगज़ेब ने सोलह सौ निन्यानवे में जारी कर दिया। किस शहर का नाम इस्लामाबाद रखा? तो औरंगज़ेब ने मथुरा का नाम बदलकर कुछ समय के लिए इस्लामाबाद कर दिया था। दारा शिकोह को किसने मारा? जो इसका खुद का भाई था दारा शिकोह, उसे औरंगज़ेब ने मारा था। धर्मत का युद्ध किस किस के मध्य हुआ, ये पहले बता दिया है। प्रश्न ये भी है कि धर्मत कहाँ है? धर्मत जो है वो राजस्थान में पड़ता है और औरंगज़ेब और दारा शिकोह के बीच धर्मत का युद्ध होता है, जिसमें दारा शिकोह हार जाता है और औरंगज़ेब जीत जाता है। अब मोती मस्जिद की बात आती है। मोती मस्जिद जो वही जो दिल्ली के लाल किले में जिसका निर्माण औरंगज़ेब द्वारा कराया गया था, तो उसमें औरंगज़ेब की दूसरी पत्नी नवाब बाई को दफनाया गया था सोलह सौ इक्यानवे में, और उसके औरंगज़ेब ने रहमत उल निशा की उपाधि दी थी। अब है गोलकुंडा मुगल साम्राज्य में कब मिलाया गया? तो सोलह सौ पिचासी में मिलाया गया और बीजापुर सोलह सौ छियासी में मिलाया गया। अगर प्रश्न पूछा जाए गोलकुंडा और बीजापुर को मुगल साम्राज्य में किसने मिलाया, तो वो औरंगज़ेब ने मिलाया। ईयर्स मैंने आपको बता दिया है सोलह सौ पिचासी और सोलह सौ छियासी, तो बड़ा सिंपल है। औरंगज़ेब दक्षिण सूबों की राजधानी क्या थी? औरंगज़ेब के काल में दक्षिण के सूबों की राजधानी औरंगाबाद हुआ करती थी। और जागीरदारी संकट किसके काल में उत्पन्न हुआ? तो वो भी औरंगज़ेब के काल में उत्पन्न हुआ। इसके अलावा औरंगज़ेब के काल में अनेक लोगों ने विद्रोह किया, तो किस किस विद्रोह का क्रम क्या था? तो सबसे पहले जाट विद्रोह हुआ, फिर बुंदेला विद्रोह हुआ, उसके बाद सतनामी विद्रोह हुआ, और उसके बाद सिख विद्रोह हुआ। सिख थोड़ा कट गया है, कोई बात नहीं, आप याद रखना। और जाट विद्रोह सोलह सौ उनहत्तर में गोकुल के नेतृत्व में हुआ, और सतनामी विद्रोह और जाट विद्रोह दो ऐसे विद्रोह थे जिनके लिए कृषि जिम्मेदार थी, जो कृषकों द्वारा किए गए। गोकुल भी एक जाट थे जो मथुरा से बिलोंग करते थे। और इसके अलावा मैंने एक बार सारा कुछ आपको बता दिया है इस औरंगज़ेब से संबंधित। इसके अलावा भी कई सारे प्रश्न पूछ लिए जाते हैं कि औरंगज़ेब को शाहजहाँ ने कहाँ का सूबेदार नियुक्त किया, का कौन सा दिया, तो दक्खन का क्या सूबेदार नियुक्त किया था। उसके अलावा कई बार काल पूछ लिया जाता है, अ, सभी पहले आपका छः का काल दे दिया गया है, छः पहले मुगल सम्राटों का, तो उनका मैचिंग करने में आ जाता है कौन सा का काल कहाँ से कब से कब तक है, या कोई मस्जिद है वगैरह, कोई ताजमहल उनकी मैचिंग आ जाती है, तो इसके बारे में ध्यान रखना है। और मैंने लाल किले के बारे में भी आपको बताया कि लाल किले दो हैं, एक आगरा का लाल किला जो अकबर ने बनवाया था और एक दिल्ली का लाल किला जो बाद में बनाया गया, किसके द्वारा? शाहजहाँ द्वारा। तो इसका विशेष ध्यान रखना है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ ताकि वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। इसकी पीडीएफ फाइल पाने के लिए इंस्टाग्राम का लिंक दे रहा हूँ, इंस्टाग्राम पे फॉलो करें। और आप सभी लोगों ने टाइम दिया तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और प्रार्थना यही है कि आप सभी लोग सरकारी नौकरी प्राप्त करें अच्छे से। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।